namaste doston, मैं आनंदी, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel health baby care में। गाइस, हम आपको बताने वाले हैं कि सुहागरात होता क्या है, क्या ये शादी के बाद मनाना ज़रूरी है, क्या सुहागरात अगर नहीं मनाएंगे तो पुरुषों की मर्दानगी कम हो जाएगी, क्या पुरुषों की मर्दानगी सुहागरात मनाने से ही होती है। आज आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिलने वाली है। अगर आप चाहते हैं कि इसके बारे में पूरी जानकारी आपको मिले तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को एंड तक देखें। इसके साथ अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन के घंटी को जरूर दबाएं ताकि हमारे ऐसी कोई भी नई वीडियो बने तो सबसे पहले आपके पास इसकी नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता देते हैं कि कहीं भी किसी भी किताब में ऐसा नहीं लिखा गया है कि आप शादी के बाद सुहागरात वाले दिन अगर आप सुहागरात न मनाएं तो आप मर्दाना ताकत आपकी कम हो जाएगी, आप मर्द नहीं रहेंगे, आप मर्द नहीं कहलाएंगे। गाइस, ऐसे जो है ये बहुत लोगों की ऐसे गंदी सोच हो जाती है कि अगर मैं फर्स्ट टाइम या अपने सुहागरात के दिन अगर मैं सेक्स नहीं करूँगा, अपने पार्टनर के साथ संबंध नहीं बनाऊँगा तो मुझे लोग मर्द नहीं कहेंगे, मेरी बेइज्जती हो जाएगी, मेरे दोस्तों में मजाक उड़ाया जाएगा। बहुत लोग ऐसे सोचते हैं, कॉमन सी बात है ऐसी। लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जो कि आपके मन में अगर ऐसे सवाल आता है तो कभी नहीं आएगा और आप अपने पार्टनर को हमेशा सपोर्ट करेंगे। गाइस, ज़्यादातर देखा जाता है कि जब भी नई नई किसी की भी शादी होती है तो जो पुरुष होते हैं बहुत ही ज़्यादा उतावले रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा खुश रहते हैं, क्योंकि भाई नई नई शादी होती है तो सभी लोग सोचते हैं कि नई नई शादी हुई है, नई नई बीवी आई है तो उसके साथ कब इंजॉय करें, कब हम उनके साथ टाइम स्पेंड करें। लेकिन गाइस, ज़्यादा उतावलापन दिखाना भी अपने आपके पार्टनर को, आपके बीबी को बहुत ही गलत लग सकता है। सुहागरात वाले दिन आप अपने पार्टनर से ज़्यादा से ज़्यादा बातें करें, एक दूसरे को समझें, एक दूसरे की बातों को शेयर करें, आपको क्या पसंद है और आपके पार्टनर को क्या पसंद है, अपने पसंद नापसंद को शेयर करें, समझें। उसके बाद अगर हो सके तो आप अपने पार्टनर के पास रात में जब जाते हैं तो आप अपने पार्टनर को गिफ्ट देना बिल्कुल ना भूलें। पॉइंट नंबर यहीं से शुरू होता है गाइस कि आप अपने पार्टनर को खुश रखने के लिए जो इम्प्रेशन होता है, आप अपने पार्टनर को कैसे इम्प्रेस करते हैं, कैसे खुश रखते हैं, तो जो शुरुआत होती है गाइस वो गिफ्ट से शुरुआत होती है। आप छोटा या बड़ा, महंगा या सस्ता, आप अपने पॉकेट मनी के अनुसार ही दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप महंगा देंगे तभी। और दूसरा पॉइंट ये है कि आप अपने पार्टनर के साथ मीठी मीठी बातें करें। जो सारी बातें हैं गाइस, एक दूसरे के साथ शेयर करना बहुत ही ज़रूरी होता है। ऐसे पता चलता है कि आपको क्या पसंद है और उनको क्या पसंद है।
अगर जो भी पुरुष इन सब चीज़ों को ध्यान देता है वही बेस्ट कपल माना जाता है। कि शादी के बाद लड़कियां थकी रहती हैं, उन्हें बहुत सारी परेशानी रहती है, घबराहट सी रहती है, बेचैनी सी रहती हैं, अपना मायका छोड़ के नए नए घर में आती हैं। तो ऐसे में अगर उनके साथ आप संबंध बनाना चाहते हैं तो जोर ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। उनके साथ प्यारी प्यारी बातें करें, मीठी मीठी बातें करें, उन्हें प्यार से गले लगाएं, हग करें, ताकि उन्हें जो भी डर है, जो भी घबराहट है, जो भी बेचैनी है उसे दूर कर सकें। और गाइस हम आपको बता देते हैं, अगर आपके पार्टनर बाई चांस अगर संबंध बनाने के लिए मान भी जाती हैं, रजामंदी दे भी देती हैं, तो आपको कुछ बातों का ध्यान देना चाहिए, जो कि सेक्स क्रिया के दौरान अपनी पत्नी के मानसिक सम्मान और शारीरिक सीमाओं का ज़रूर ध्यान दें। ऐसा करने से आपके पार्टनर आपसे बहुत ही संतुष्ट और खुश रहेंगे। जो आपका सपना है अगर सुहागरात वाले दिन अगर नहीं पूरा हो पाता है तो आप सोचते हैं कि आज नहीं हुआ तो फिर कभी नहीं होगा। ऐसा नहीं है गाइस। मैं तो कहती हूँ अगर आपकी शादी हो गई तो ताउम्र पूरी ज़िंदगी आप सुहागरात मना सकते हैं। आप हर रात अपने पति के साथ प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करें, उसे एंजॉय करें। हर रात अपने आपके पति के लिए और आपके लिए यादगार हो सकती है, लेकिन प्यार से, सम्मान से, खुशी से अगर करेंगे तो हर दिन आप सुहागरात मना सकते हैं। गाइस मैं आपको बता देती हूँ, जब कोई लड़की का किसी लड़के से जब शादी होती है तो सिर्फ उसका एक यही सपना रहता है कि मेरा पति मुझसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करे, मेरा सपोर्ट करे, मेरे सुख दुख में मेरा साथ दे। अगर आप ऐसा करते हैं अपने पत्नी के साथ तो आपके लाइफ में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आती है तो आप दोनों हंसते हंसते अपने अपने परेशानी को दूर कर सकते हैं। हर कमी को पूरी करें और उन्हें कभी दुखी ना होने दें। तो चलिए गाइस, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको समझ में आई हो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ किसी अलग और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।